Nayan IAS YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। हम देखेंगे आज geography के महत्वपूर्ण प्रश्न जो geography ऑप्शनल में आते हैं। तो लीजिए देखते हैं प्रश्न। कटिबंधीय दृष्टिकोण से भू आकृतिक प्रक्रमों का वर्णन कीजिए। पहला जो है, पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है, विवेचना कीजिए कि वाताग्र जनन किस प्रकार मौसम अस्थिरता में योगदान करता है। हम सभी प्रश्नों को एक एक करके उत्तर बताएंगे। अब लास्ट तक जो है चैनल में बने रहिए। विभिन्न प्रकार के पैलेजिक निक्षेपों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। चौथा क्वेश्चन है, प्राकृतिक अनुक्रम के अभिलक्षणों की व्याख्या कीजिए। जी, और पांचवा क्वेश्चन क्या है, जीवन की गुण गुणता पर पर्यावरणीय शिक्षा के प्रभाव पर टिप्पणी कीजिए। ये जो है पांच क्वेश्चन दिए गए हैं। हम देखते हैं एक एक करके क्वेश्चन के उत्तर को। पहले क्वेश्चन क्या है, कटिबंधीय दृष्टिकोण से भू आकृतिक प्रक्रमों का वर्णन कीजिए। ये है हमारा पहला क्वेश्चन। अब इसका उत्तर देखते हैं। भू आकृतिक प्रक्रम अपक्षय, अपरदन एवं अवसादीकरण का प्राकृतिक कारण है, जिसके द्वारा सतही पदार्थों एवं स्थल रूपों का रूपांतरण संभव होता है। अब इसमें क्वेश्चन का हेडलाइन क्या दे दिया है, अपक्षय भू आकृति प्रक्रम के बारे में बताना है, अपक्षय, अपरदन एवं अवसादीकरण का प्राकृतिक कारण है। अब आगे क्या होगा, भू भू आकृति कैसे बनती है, अपक्षय, अपरदन और अवसादीकरण से डिटेल में उसी को वर्णन करना है। मुख्य रूप से जो हेडलाइन होता है उसी को बना करके बीच के उसका उत्तर को लिखा जाता है और लास्ट में एक कंक्लूजन दे दिया जाता है। तो देखते हैं मेन हेडलाइन के बाद का उत्तर क्या है। भू आकृति प्रक्रमों का कटिबंधीय वर्गीकरण जलवायु भू आकृतिकी की संकल्पना पर आधारित है। किसी खास प्रकार की जलवायु में खास तरह के प्रक्रम सक्रिय होते हैं तथा स्थल रूपों का निर्माण होता है। इस आधार पर इसे निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है। पहला है शीत कटिबंधीय। इसके अंतर्गत अंटार्कटिका, उत्तरी अमेरिका, उत्तरी यूरोप आदि प्रदेश आते हैं। शीत कटिबंध में कौन कौन से प्रदेश आते हैं? अंटार्कटिका, उत्तरी अमेरिका, उत्तरी यूरोप प्रदेश आते हैं। यहाँ अधिकांश भू आकृतिक निर्माण हिमनदों के द्वारा होता है। मृदा समर्पण, तुषार अपरदन, ब्लॉक फील्ड, सपाट वेदिका, परमाफ्रॉस्ट जैसे स्थल रूप पाए जाते हैं। अब दूसरा क्या है? वनाच्छादीय मध्य अक्षांशीय मंडल। इसका विस्तार दोनों गोलार्धों में मध्य अक्षांशीय प्रदेशों में पाया जाता है, परंतु उत्तरी गोलार्ध में ज़्यादा विकसित है। यूरेशिया में इसका विस्तार अटलांटिक तट से बैकाल झील तक है। चिली के दक्षिणी तट, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट, न्यूजीलैंड में यह प्रदेश विकसित है, जहाँ गर्म एवं अर्ध ग्रीष्मकाल के कारण धरातल पर मोटा रगोलीय का विकास हुआ है। घने वातावरण के कारण यहाँ पत्तियों के गिरने से एक मोटे परत का निर्माण हो जाता है, जिससे जल प्रवाह मंद पड़ जाता है एवं यांत्रिक अपरदन न्यून हो जाता है। यहाँ पाए जाने वाले अधिकांश उच्चावच अवशिष्ट प्रकार के हैं। जलवायु में स्थानीय परिवर्तन के कारण भू आकृतिक प्रक्रमों में स्थानीय परिवर्तन होते हैं। तीसरा क्या है? शुष्क मंडल है। शुष्क मंडल में देखते हैं कौन कौन सा क्षेत्र आता है। यह मंडल मध्य अक्षांशीय वनाच्छादित मंडल तथा उष्ण अर्ध उष्णकटिबंधीय मंडल के मध्य पाया जाता है। यहाँ वनस्पति आवरण कम तथा न्यून होता है, शुष्कता अधिक होती है। जब कभी भी वर्षा होती है, वनस्पति आवरण के अभाव तथा पतले मृदा आवरण के कारण जल का अवशोषण नहीं हो पाता है तथा जल का प्रवाह तीव्र गति से होता है। इस प्रकार के प्रदेश में वहादा, पेडिमेंट आदि स्थल रूपों का विकास होता है। इसका विस्तार सहारा, पूर्वी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, मैक्सिको के पठार आदि में है। चौथा है अर्ध उष्णकटिबंधीय। इसे दो प्रकार में बांटा गया है। सवाना प्रदेश, यहाँ शुष्क एवं आर्द्र मौसम स्पष्ट रूप से परिलक्षित होती हैं। तीव्र वर्षा के समय यहाँ अस्फालत एवं रिलवॉश अधिक होता है। ये समतलीकरण में सहायक होता है, भौतिक अपक्षय कम होता है। चौ चौथा है उष्णार्द्र वन प्रदेश। इसमें प्रदेश में वर्ष भर उच्च तापमान एवं वर्षा होती है। इस कारण से यहाँ रासायनिक अपक्षय अधिक होता है एवं मोटे रेगोलिथ का निर्माण होता है। यांत्रिक अपक्षय के अभाव के कारण नदियों में ठोस पदार्थों की कमी होती है। इसके कारण नदियों के मार्ग में जहाँ ऐसी शैल भाग जो रासायनिक अपक्षय के लिए अवरोधक है, जलप्रपातों का निर्माण हो पाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेचना कीजिए कि वाताग्र जनन किस प्रकार मौसम अस्थिरता में योगदान करता है। देखते हैं इसका उत्तर देखते हैं। क्षोभ मंडल में उष्ण उष्मा एवं आर्द्रता का लंबवत एवं क्षैतिज वितरण असमान है, अतः वायु राशियाँ उत्पन्न होती है। ये वायु गतियाँ ऊष्मा एवं आर्द्रता का परिवहन अधिशेष क्षेत्र से कमी क्षेत्र वाले में करती है। वायु के घनत्व एवं दाब एवं ताप में अंतर होता है। वायु की स्थिति ताप स्थैतिक संतुलन को कायम रखने की होती है और इसी क्रम में उत्पन्न अस्थिरता को वायुमंडलीय अस्थिरता कहते हैं। अस्थिरता के समय वायु राशि ऊपर की ओर उठती है। इसमें वायु का मिश्रण तथा ऊष्मा एवं आर्द्रता का परिवहन परिवहन होता है। ऊपरी वायु में संघनन, गुप्त ऊष्मा का निष्कासन, बादलों का निर्माण होता है, जबकि धरातल पर निम्न दाब एवं चक्रवातीय संरचना उत्पन्न होती है। मौसम अस्थिरता के कई कारण हो सकते हैं, जिसमें वाताग्र जनन एक है। वाताग्रों के उत्पत्ति के दिशाओं के प्राप्त होने पर वाताग्र जनन होते हैं। वाताग्र ठंडी एवं गर्म वायु राशियों के मध्य का संक्रमण क्षेत्र है, जहाँ वायु के क्षैतिज मिश्रण एवं ताप का विनिमय होता है। यहाँ निम्न दाब प्राप्त होते हैं, जिससे चक्रवात, बादलों का निर्माण एवं वर्षण होता है। वाताग्र गतिशील होते हैं एवं पवन प्रचलित पवनों की दिशा में संचरित होते हैं। इसके अंदर मौसमिक परिवर्तनों का एक निश्चित अनुक्रम होता है। ध्रुवीय वाताग्र चक्रवातों की उत्पत्ति करते हैं। ध्रुवीय पूर्वा ठंडी पछुआ पवन गर्म वायु राशि को लाती है तथा स्थैतिक वाताग्र बनाती है। इसके अंतर्गत दोनों वायु राशियाँ एक दूसरे के क्षेत्र में प्रवेश करने की कोशिश करती है, जिससे लहरनुमा वाताग्र बन जाता है। इसके बाद उष्ण एवं शीत वाताग्रों का पूर्ण निर्माण हो जाता है। चक्रवात के विभिन्न अवस्थाओं में भिन्न भिन्न मौसम प्राप्त होते हैं, जो मौसम के अस्थिरता का प्रमाण है। <clears throat> यहाँ पे वाताग्र कैसे होते हैं? ठंडी और गर्म वायु राशियाँ मिलती है, <clears throat> तब जाकर के वाताग्र का निर्माण होता है। इधर से शीत वाताग्र है, इधर से गर्म वाताग्र है, तो जो है चक्रवात इससे उत्पन्न होता है, घूम घूम के चक्रवात का उत्पन्न करता है। यही दिखा रहा है यहाँ पर। यहाँ पर वायुदाब अधिक है, यहाँ पर कोल्ड है। दो दो राशियाँ जब मिलती है, वायु राशि गर्म और ठंडी, तो यही यहाँ पर भंवर बन जाता है और चक्रवात का निर्माण करता है। एक साइड से गर्म वायु राशि है, दूसरी साइड से ठंडी वायु राशियाँ मिलती है, तो चक्रवात का निर्माण होता है और यह ध्रुवीय क्षेत्रों में ज़्यादा होता है। देखते हैं तीसरे प्रश्न को। तीसरा प्रश्न, विभिन्न पर, प्रकार के पैलेजिक पैलेजिक निक्षेपों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। पैलेजिक निक्षेप विभिन्न प्रकार के कितने हैं उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे।
पैलेजिक निक्षेप गहन सागरीय क्षेत्रों में प्राप्त होते हैं जो ऊज कहलाते हैं एवं पंख के रूप में पाए जाते हैं। इसकी उत्पत्ति जैव रासायनिक प्रक्रियाओं, विघटन, अवशोषण तथा उत्सर्जन द्वारा होता है। पैलेजिक मुख्यतः चूनायुक्त एवं सिलिका युक्त होते हैं। चूनायुक्त पैलेजिक गो गैलोविजेनिया एवं टेरोपोडा प्रकार का होता है। गैलोविजेरिना एक अति सूक्ष्म जीव है जो कि जेरोमिनिफेरा वर्ग का प्रणाली है। इसमें साठ प्रतिशत तक कैल्शियम प्राप्त होता है। इसके अंतर्गत ग्लाइकोनाइट नामक खनिज प्राप्त होता है। इसका विस्तार उत्तरी अटलांटिक में बीस से दो सौ से छः सौ के मध्य सर्वाधिक है, अर्थात यह समशीतोष्ण एवं उस उपोष्ण कटिबंध में प्राप्त होता है। टेरोपोडा मोलास्का वर्ग का प्राणी है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट अस्सी परसेंट पाया जाता है। इसकी स्थिति मुख्य रूप से मूंगे वाले क्षेत्रों में अधिक पाई जाती है। यह महासागरीय पर्वतों, कटकों तथा कटकों तथा कम गहराई वाले क्षेत्रों में प्राप्त होता है। यह कुल महासागरीय निक्षेप का पॉइंट फोर परसेंट है। सिलिका युक्त ऊज में सिलिका की प्रधानता होती है। इसमें चूने की कमी के कारण यह जल में जल्दी घुलता नहीं है, अतः ठंडे एवं गर्म दोनों प्रकार के सागरों में अत्यधिक ठंड गहराई तक पाई जाती है। यह दो प्रकार का होता है, डायटम व रेडियोलेरियन। डायटम ऊज कुल समुद्री निक्षेप का सिक्स पॉइंट फोर है। यह पादप वर्गीय लवक है जो कि अति सूक्ष्म होते हैं तथा इसमें स्वगतिकीवी नहीं होता है। यह उत्प्लावक है। स्थल के पास इसका रंग लाल होता है तथा स्थल से दूर इसका रंग पीला या मटमैला होता है। मुख्य रूप से समशीतोष्ण जल में प्राप्त होता है, जहाँ ठंडी एवं गल जम गर्म जल धाराएं आपस में मिलती है। यह 500 से 700 दक्षिणी अक्षांशों के पास एक पट्टी के रूप में प्राप्त होता है। रेडियोलेरिया जंतु प्लावक है जो कि गर्म जल में अधिक विकसित होता है तथा विषुवतीय क्षेत्र में अधिक पाया जाता है। यह कुल समुद्री निक्षेपों का थ्री पॉइंट फोर परसेंट होता है। चौथा क्वेश्चन हमारा था, उसको देख लेते हैं। पांच क्वेश्चन दिए गए हैं टोटल। पारिस्थितिक अनुक्रम के अभिलक्षणों की व्याख्या कीजिए। पारिस्थितिक पारिस्थितिक अनुक्रमण के लक्षणों का व्याख्या करना है। अब देखते हैं पांच चौथे प्रश्न को। पारिस्थितिक अनुक्रमण सैकड़ों या हजारों वर्षों में वानस्पतिक समुदायों को रचना और आकार में आने वाली विभिन्नताओं को व्यक्त करता है। इस क्रिया में समुदाय और पर्यावरण में पारिस्थितिक क्रिया से जो परिवर्तन उत्पन्न होते हैं उसके फलस्वरूप क्रमशः एक समुदाय दूसरे के द्वारा प्रतिस्थापित होते रहते हैं। यह एक एकल पथ गामी समय में होने वाला वनस्पति परिवर्तन है। अनुक्रमण की गति लंबी अवधि के बाद मंद पड़ने लगती है और अंत में एक ऐसे समुदाय का आगमन होता है जो वहाँ के भौतिक पर्यावरण के साथ गतिज संतुलन स्थापित करके पर्यावरण को परिवर्तित कर होने से रोकता है। इस संतुलित समुदाय को चरम समुदाय कहते हैं। इस समुदाय के दूसरे समुदाय द्वारा प्रतिस्थापन के क्रम को क्रमक कहते हैं। सर्वप्रथम स्थापित समुदाय को नवीन समुदाय कहते हैं। इस प्रकार नवीन समुदाय से प्रारंभ होकर क्रमक समुदाय द्वारा बढ़ते हुए यह चरम समुदाय प्राप्त हो करता है। क्लीमेंट्स ने अनुक्रमण में पांच अवस्थाओं का वर्णन किया है। विवस्त्रीकरण, यह एक प्रथम अवस्था है। किसी भी प्रकार की वनस्पति से रहित खुले क्षेत्र का निर्माण होता है। नए समुदाय के आगमन के लिए खाली स्थान। दूसरा है प्रवास, यह द्वितीय अवस्था है। वनस्पति रहित खाली क्षेत्र में अन्य क्षेत्र से पौधों के बीजों का आदि का आगमन होता है। दोस्तों चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तीसरा है आस्थापन। तृतीय अवस्था में पौधों के बीजों का स्थापना तथा पौधों में जनन प्रारंभ होता है। प्रतिक्रिया, पौधों की स्थापना एवं जनन से संसाधन और स्थान दोनों कम पड़ने लगते हैं। इसके कारण विकसित पौधों के मध्य प्रतिस्पर्धा आरंभ हो जाती है। पादप समुदाय और पर्यावरण एक दूसरे से पदार्थों के आदान प्रदान के समय प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। पर्यावरण में नियंत्रण होने वाले परिवर्तन इसी का प्रतिफल है। चौथा है स्थिरीकरण। यह यह पांचवा एवं आखिरी चरण है। इस अवस्था में समुदाय और पर्यावरण के बीच अंतिम समस्थिति प्राप्त हो जाती है। यह अवस्था पारिस्थितिकी संतुलन के लिए आवश्यक है। यह समस्थिति स्थानीय एवं प्रादेशिक आवास की संतुलित दशाओं के संदर्भ में होती है। चरम अवस्था होता है। पारिस्थितिक अनुक्रमण मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। प्राथमिक अनुक्रमण के अंतर्गत उन क्षेत्रों में विभिन्न क्रमों में वनस्पति समुदाय के विकास को सम्मिलित करते हैं जहां पर पहले किसी प्रकार के पौधे या प्राणी का विकास नहीं हुआ है। वहीं जिन क्षेत्रों में पूर्व में वनस्पति समुदाय का विकास हुआ था परंतु बाद में मानवीय क्रियाकलापों या प्राकृतिक घटनाओं के कारण समुदाय रूप से पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से नष्ट हो गया तथा फिर से वनस्पति समुदाय का विकास हुआ, द्वितीय अनुक्रम कहलाता है। अब देखते हैं पांचवा प्रश्न को। पांचवें प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे अभी। पांचवें प्रश्न को देखते हैं क्या है हमारा। जीवन की गुणवत्ता पर पर्यावरणीय शिक्षा के प्रभाव का टिप्पणी कीजिए। दोस्तों क्वेश्चन को लिखते हुए आपको क्वेश्चन को अच्छे से समझना पड़ेगा। उसके बाद जो किताब में उत्तर दिया हुआ है उसको समझ लीजिए। फिर अपनी भाषा में जब आप लिखेंगे तो आपका सही उत्तर तैयार होगा, उसी पे एग्जाम में नंबर मिलता है।
बात को एक बार फिर से समझ लीजिए कि क्वेश्चन को पूरी रूप से समझना होगा, किताबी उत्तर को एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ना होगा, फिर अपनी भाषा में उत्तर देना होगा। अपनी भाषा में जब उत्तर देंगे पढ़ करके तभी आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आपको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। उसके बाद आप जब उत्तर लिखेंगे तो आपका उत्तर सही होगा। जीवन की गुणवत्ता से तात्पर्य तात्पर्य उत्तम शिक्षा, सेवा, रोजगार, बेहतर जीवन शैली, स्वच्छ परिवेश आदि से है। वहीं पर्यावरणीय शिक्षा अपने पर्यावरण को बेहतर ढंग से समझने का एक संगठित प्रयास है। इसके अंतर्गत मनुष्य कैसे वातावरण को लेकर सजग हो जाता है, कैसे सतत विकास के तरीकों को अपना सकता है आदि को शामिल किया जाता है। इसके अंतर्गत नागरिकों के लिए विज्ञान की विधि अपनाई जा रही है। इसमें नागरिकों को साथ लेकर वैज्ञानिक शोध एवं आंकड़ों का परिसर प्रसंस्करण किया जा रहा है ताकि लोग अपने आसपास के वातावरण को समझ सके एवं उसका निदान कर सके। आज के बढ़ते औद्योगिकरण और तकनीकी विकास से इंसान को ऐसी अति आधुनिक सुख सुविधाएँ प्रदान की है जिसके कारण उसका जीवन अप्रत्याशित रूप से सरल और सहज बन गया है। लेकिन यह भी उतना ही सत्य है कि बढ़ते औद्योगिकरण और उन्नत औद्योगिकरण के कारण पृथ्वी के प्राकृतिक वातावरण में व्यवधान उत्पन्न हो गया है। इस व्यवधान ने प्रकृति के स्वाभाविक सामंजस्य को असंतुलित कर दिया है और चूँकि मानव जीवन प्रकृति का अभिन्न अंग है, इसके लिए बढ़ते प्राकृतिक असंतुलन ने इंसान के जीवन को भी असंतुलित कर दिया है। फलस्वरूप आज का बिगड़ा पर्यावरण मनुष्य के स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। मनुष्य का स्वास्थ्य निसंदेह उसकी बड़ी पूंजी है, क्योंकि स्वास्थ्य शरीर में ही स्वस्थ विचारों का वास होता है। स्वस्थ विचारों में रचनात्मक तीव्रता और तत्परता होती है और साथ ही कुछ कर गुजरने की इच्छा ही नहीं, क्षमता भी होती है। स्वस्थ स्वस्थ शरीर में ही खुशहाल मन रहता है और एक संतुष्ट और खुशहाल मन में ही सामर्थ्य होती है कि वह मनुष्य मानव मात्र के लिए सद्भावना रख सके और बिना किसी भेदभाव के स्वयं अपने परिवार एवं देश के समाज के विकास के बारे में विचार कर सके। ऐसे हालातों में कहा जाता है कि मनुष्य का अच्छा स्वास्थ्य न केवल न केवल उनके अप, अपने लिए बल्कि उनके परिवार, देश और समाज के सभी के लिए बहुत अहमियत रखता है। इसलिए मनुष्य के स्वास्थ्य पर पर्यावरण का कुप्रभाव निश्चित ही चिंता का विषय है। पर्यावरण पर चर्चा करते समय सबसे पहले इस तथ्य पर विचार किया जाता है कि आखिर इस शब्द का तात्पर्य क्या है। आमतौर पर समझा जाता है कि वायु, जल, मिट्टी और पेड़ पौधे मिलकर पर्यावरण बनाते हैं। यह तो सच तो है, किंतु सीमित अर्थों में। व्यापक रूप से कहा जा सकता है कि मनुष्य के आसपास का सारा वातावरण, घर के भीतर और बाहर सभी कुछ पर्यावरण का एक हिस्सा है। इसलिए यदि पानी, हवा का प्रदूषण मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है तो साथ ही घरों में इस्तेमाल होने वाली बहुत सी आम चीज़ें भी हमारे पर्यावरण को दूषित करती है। पर्यावरण उसके और उसके दुष्प्रभाव को मूल रूप से दो भागों में बांट सकते हैं, बाहरी और भीतरी। बाहरी प्रदूषण घर के बाहर हमें अधिकतर पर्यावरण के जिन अणुओं का सामना करना पड़ता है वह है वायु, जल और ध्वनि। पर्यावरण के इन बाहरी भागों, उनसे होने वाले प्रदूषण, उसके प्रभाव वगैरह की चर्चा इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि आमतौर पर आज सभी जानते हैं कि किस तरह के तरह ये मानव शरीर को प्रभावित करते हैं। वायु और स्वास्थ्य। पूरी पृथ्वी पर वायु व्याप्त है। यह पर्यावरण का ऐसा अंग है जिसके बिना मानव जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। स्वच्छ वायु में सांस लेकर ही हम स्वस्थ जीवन व्यतीत करते हैं। ऐसे में जब वायु प्रदूषित हो जाती है तो मानव सांस लेते समय प्रदूषित हवा एवं अपने भीतर लेता है तो उसके पूरे शरीर में फैल जाती है। प्रदूषित वायु मनुष्य के शरीर में विषैले पदार्थ पहुंचाती है। इसके कारण उसकी श्वास प्रणाली प्रभावित होती है। फलस्वरूप खांसी, जुकाम से लेकर दमा जैसी बीमारियां उसे घेर लेती है। वायु प्रदूषण के कारण एलर्जी और दमा जैसे आम बीमारियों से लेकर कैंसर जैसी घातक बीमारियां होने की संभावना होती है। साथ ही प्रदूषित वायु मनुष्य की त्वचा को भी प्रभावित करती है। वर्तमान समय में जितनी ज़्यादा मात्रा में त्वचा संबंधी रोग सामने आती है उतने शायद ही पहले कभी आए हों, और यह तो स्वाभाविक ही है। हमारे शरीर में त्वचा ही वो भाग है जो सबसे पहले वायु के संपर्क में आती है। ऐसे में यदि वह वायु प्रदूषित प्रदूषित वायु के संपर्क में आएगी तो जाहिर तौर पर वायु प्रदूषण जाहिर तौर पे वायु प्रदूषण की परतें हमारी त्वचा पर जमती जाएगी और शीघ्र त्वचा संबंधी रोग हो में उभरेगी। फैक्ट्रियाँ एवं यातायात के साधनों से होने वाले धुएँ से न केवल सांस की बीमारियों का खतरा होता है बल्कि ये पृथ्वी को बाहरी वातावरण से बचाने के लिए वाली ओजोन परत के लिए भी बहुत ही घातक सिद्ध हो रहे हैं। जाहिर ही हमारे पर्यावरण को प्रभावित करने वाले हालात न केवल रोगों की संभावना प्रबल करते हैं बल्कि हमारी पृथ्वी के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुके हैं। इसी का क्या समाधान है? स्पष्ट पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाले दूषित धुएं से बचाने के लिए पर्यावरण के अनुकूल साधनों की खोज, विकास और प्रयोग आवश्यक है। पेड़ पौधों वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होते हैं और बदले में स्वच्छ ऑक्सीजन देते हैं, इसलिए बेहतर पर्यावरण के लिए वृक्षारोपण को प्रोत्साहन करना चाहिए। जल और स्वस्थ। यदि पृथ्वी का दो तिहाई हिस्सा जल से व्याप्त है तो हमारे शरीर का एक भी एक भाग जल युक्त होता है। मानव शरीर का तकरीबन छियासठ प्रतिशत भाग जलीय है और अपने शरीर में जल के स्तर को संतुलित करने के लिए एक स्वस्थ मनुष्य को एक दिन में कम से कम पाँच से सात से आठ लीटर पानी पीना चाहिए। जाहिर है मानव शरीर के लिए जल बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे द्वारा पिया गया पानी हमारे पूरे शरीर में पहुंचता है और प्रत्येक अंग में जल की आवश्यकता को पूरी करता है। जल के संबंध में एक और बात याद रखनी बहुत ज़रूरी है और वह संसार के सारे तत्वों में जल ही सर्वाधिक घुलनशील पदार्थ है। ऐसे में वातावरण में मौजूद सभी तरह का हानिकारक पदार्थ बहुत ही आसानी से घुल जाता है। ऐसी परिस्थिति में अगर मनुष्य प्रदूषित पानी पीता है तो उसके शरीर के भीतर सारे अंगों में वह प्रदूषित पानी ही पहुंचता है। पिए गए पानी के साथ शरीर में पहुँचे जीवाणु हमारे गले और पेट को गले और पेट को प्रभावित करते हैं। गले के संक्रमण, फेफड़ों बीमारियों, आंत संबंधी रोगों के साथ साथ पीलिया जैसे गंभीर रोगों की संभावना प्रबल होती है। साथ ही पर्यावरण संबंधी समस्याओं का प्रभाव मनुष्य के रक्त तक भी पहुंच जाता है और अक्सर रक्त जनित रंगों के रूप में उभरता है। रक्त प्रवाह के प्रभावित होने पर मनुष्य का रक्तचाप प्रभावित होता है और फलस्वरूप उच्च रक्तचाप जैसी समस्या सामने आती है। यही नहीं, इन सारी परिस्थितियों के कारण दिल की बीमारियों की संभावना भी प्रबल हो जाती है। समाधान, जाहिर तौर पर पानी की सफाई बहुत ही आवश्यक है, इसलिए नदियों, तालाबों और कुएं वगैरह की समय समय पर नियमित सफाई करते रहना चाहिए। पानी के स्रोतों में किसी तरह की गंदगी, कूड़ा वगैरह नहीं फेंकना चाहिए। पानी के पीने से शौच आदि का नालियों को दूर रखना चाहिए। ध्वनि और स्वास्थ्य, आधुनिक समय में औद्योगिकरण ने प्रकृति की स्वाभाविक शांति भी भंग कर दी है। आज के वातावरण में चिड़ियों की चहचहाट, नदियों की कलकल, ठंडी हवा की आवाज़ और पत्तियों की खड़खड़ाहट जैसे मधुरता वातावरण में मौजूद ध्वनि प्रदूषण के कारण दुर्लभ प्रतीत होने लगी है। औद्योगिकरण के शोर में जहाँ एक और प्राकृतिक आवाज़ें खोसी गई है, वहीं शोर ने मानव मन पर बहुत ही बुरा प्रभाव डाला है। फलस्वरूप आज के मनुष्य के मन में चिड़चिड़ापन, व्यथा और संताप बहुत ज़्यादा बढ़ गया। इसके कारण न केवल उसके स्वभाव में रूखापन और चिड़चिड़ाहट आई है, बल्कि उसके तनाव और थकान का स्तर भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया। इन सारे हालातों ने में मनुष्य के संतप्त मन का सीधा प्रभाव उसके शरीर पर पड़ता है और शरीर की सहन शक्ति कम हो जाती है। यही नहीं, इसके चलते मनुष्य की जीवन प्रत्याशा भी कम होती है। तो दोस्तों, चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे ताकि अन्य लोगों को लाभ मिल सके। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।